नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel RPSC study exams पर। तो दोस्तों, आज अपने भारत की जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है उसके बारे में थोड़ी सी जानकारी प्राप्त करेंगे जो कि पेपरों में आती है। ये मैं टॉपिक आपको बहुत ही डीपली करवाने वाला हूँ, जो कि RS level है, UPSC level के एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन उठेंगे आपको। तो शुरू करते हैं अपने। देखो, सबसे पहले अपने क्या है, देश के बारे में जितने भी देश अपने साथ लग रहे हैं, मतलब अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितने देश बना रहे हैं वो देखना पड़ेगा सबसे पहले। तो देखो, इसकी एक शॉर्ट सी ट्रिक है। ट्रिक देखो क्या है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा की ट्रिक देखो क्या है इसकी। इसकी ट्रिक है बचपन में एमबीए, ठीक है। तो बचपन में एमबीए क्या है, अंतर्राष्ट्रीय सीमा कितने देशों के साथ लग रही है भारत की, मतलब कि कितने देशों के साथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा बना रहा है भारत, वो है इसमें। तो देखो, सबसे पहले बचपन से ब से बांग्लादेश, जिसके साथ सर्वाधिक बना रहा है ये। पहले तो आपको याद रख याद रखना है कि बांग्लादेश है जो, उसके साथ सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय सीमा बना रहा है, पहला यहाँ से क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट देखो, दूसरी जो सबसे बड़ी किसके साथ बना रहा है, वो बना रहा है चीन के साथ, ठीक है। तो मैंने क्या बताया था कोड आपको, बचपन में एमबीए। तो ब से बांग्लादेश, चीन, पाकिस्तान, न से नेपाल, मैं से म्यांमार, ठीक है, मैं से एमबीए, मैं एम से म्यांमार, बी से भूटान और ए से अफगानिस्तान। अब देखो, सबसे ज़्यादा और सबसे कम पूछ लेता है कई बार एग्जाम में। ये क्वेश्चन सीधे सीधे आए हुए हैं कि भारत के साथ सर्वाधिक अंतर्राष्ट्रीय लंबी जो किसकी सीमा है, कौन से देश की है, तो बांग्लादेश की है, ठीक है। और सबसे छोटी किसकी है, तो वो है अफगानिस्तान की। ये दो अपने क्वेश्चन क्लियर होने चाहिए अपने को बिल्कुल, ठीक है, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं होनी चाहिए। तो अपने को ये भी पता होना चाहिए। अब देखो, इस ट्रिक में सारे देश आए, जितने देश अपने साथ सीमा बना रहे हैं वो सारे आगे देखो, बांग्लादेश एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः और सात, मतलब भारत के साथ सात देश हैं जो कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा बना रहे हैं। ये बात आपको क्लियर होगी होगी। उसके बाद देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि जो बांग्लादेश है उसके साथ कितने भारत के कितने जो स्टेट हैं वो टच हो रहे हैं, तो वो पाँच, चीन के साथ भी पाँच। तो आपको क्या है, जोड़े याद रख लो, बांग्लादेश और चीन, इसके दस जिले हैं, दो जिले नहीं सॉरी दस स्टेट हैं जो कि बांग्लादेश और चीन, जिसमें पाँच तो बांग्लादेश के साथ लगा रहे हैं और पाँच स्टेट हैं वो चीन के साथ लग रहे हैं। ये दो चीज़ें क्लियर। उसके बाद देखो, भारत जो पाकिस्तान के साथ कितने स्टेट बना रहे हैं, तो भारत के पाकिस्तान के साथ भारत के कितने स्टेट अंतर्राष्ट्रीय सीमा बना रहे हैं, तो वो बना रहे हैं चार। नेपाल के साथ पाँच बना रहे हैं, म्यांमार के साथ चार बना रहे हैं, भूटान के साथ चार बना रहे हैं। तो देखो, चार चार वाले दो ये हो गए, एक पाकिस्तान हो गया। उसके बाद पाँच पाँच वाले देखो, बांग्लादेश, चीन और नेपाल।
ठीक है, उसके बाद सबसे छोटी जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है भारत की अफगानिस्तान के साथ है, जो कि ओनली और ओनली जम्मू और कश्मीर के साथ सीमा बना रहा है। तो आपको ये बात याद रखनी है कि बांग्लादेश के साथ कितने ज़िले हैं, चीन के साथ ज़िले नहीं सॉरी कितने देश स्टेट हैं जो बांग्लादेश के साथ सीमा बना रहे हैं और चीन के साथ कितने स्टेट सीमा बना रही है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं सीधे हूबहू क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिलेंगे ये देखने को, कितने में डीपली क्वेश्चन होंगे वो इसमें से आपको मिलेंगे। ठीक है, तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। उसके बाद नेक्स्ट देखो, भारत ने जो समुद्री कानून बना था भारत के लिए, भारत के लिए नहीं ये सभी देशों के लिए बना था कि मतलब एक सीमा होती है, समुद्र की एक सीमा होती है, जो कोई भी देश है उसकी एक समुद्र की सीमा होती है, उसके बाद उसका अधिकार ख़त्म हो जाता है। तो वो समुद्री कानून था जो कब बना था, वो उन्नीस सौ बयासी बयासी में बना था। तो इसमें समस्त देशों के सीमा का जो तटीय सीमा थी उसका निर्धारण किया गया था। तो आपको याद रखना है कि समुद्री कानून था जो कब बना था, उन्नीस सौ बयासी में बना था। देखो उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट बता रहा हूँ, देखो जैसे भारत है, ठीक है, तो भारत की जो देखो अपने तटीय सीमा देख लेते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले देखो जीरो नॉटिकल मील, ये नहीं पूछता, जीरो नॉटिकल मील नहीं पूछता, वो क्वेश्चन अपने सीधा पूछता है कि बारह नॉटिकल मील है जो भारत का, उसमें जो जीरो से बारह के बीच जो नॉटिकल मील आता है उसमें वो क्या कर सकता है, तो वो उसकी प्रादेशिक या तटीय सीमा कहलाती है। ठीक है, तो आपको क्या याद रखना है, जो जीरो से बारह किलोमीटर के बीच बीच भारत की क्या है, तटीय सीमा है। ठीक है, ये आपको ये बात याद रखनी है। अब देखो जो समुद्र में जो दूरी मापी जाती है वो नॉटिकल मील में मापी जाती है, तो आपको ये बात भी याद रखनी है। उसके बाद नेक्स्ट देखो, अभी मैंने आपको क्या बताया, बारह तक, जीरो से बारह तक क्या है, तटीय सीमा। ठीक है, भारत की तटीय सीमा कहाँ से कहाँ तक, कितने से किलो, कितने किलोमीटर तक है, जीरो से बारह, मतलब इस पर भारत का पूर्णतः अधिकार है, पहली बात ये। उसके बाद में नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट आता है जो कि विशेष मत्स्य जोन, मतलब जहाँ पर मछली पकड़ सकते हैं। कई बार आपने देखा होगा ना कि भारत के जो लोग होते हैं क्या है, वो मछली पकड़ते पकड़ते किसी दूसरे देश की सीमा में चले जाते हैं। जैसे कि आपने देखा होगा कि श्रीलंका में काफ़ी ऐसे मामले आते हैं कि भारत के जो तमिलनाडु के लोग हैं वो क्या है, वो श्रीलंका में चले जाते हैं और वहाँ पर उनको बंदी बना लिया जाता है, क्योंकि वो वहाँ की सीमा को तोड़ देते हैं, मतलब वो कि उनकी सीमा में चले जाते हैं इसलिए उनको पकड़ लिया जाता है। तो आपको याद रखना है कि विशेष मत्स्य जोन है वो कितने से कितने तक है, वो बारह से मतलब जीरो से बारह तो क्या हो गया, तटीय सीमा होगी, और बारह से चौबीस मतलब चौबीस नॉटिकल मील तक भारत का विशेष मत्स्य जोन है जहाँ की मछली पकड़ने का उसको अधिकार है।
ठीक है, तो ये बात आपको याद होगी। उसके बाद नेक्स्ट देखो जो आगे आएगा 24 से 200। अब 24 से 200 के बीच क्या है, विशेष आर्थिक क्षेत्र है। विशेष आर्थिक या इसको बोल देते हैं अनन्य आर्थिक क्षेत्र। अब आप पूछोगे ये क्या होता है, तो देखो भारत में जो खनिज मिलते हैं अपने को वो कि जो कि मिलते हैं कहाँ पर, विशेष आर्थिक क्षेत्र में, तो इसको इसलिए बोल देते हैं अनन्य आर्थिक क्षेत्र। आर्थिक से आपको याद रखना है 200, ठीक है, आर्थिक क्षेत्र 200, अनन्य आर्थिक क्षेत्र 200 तक है। नॉटिकल मील तो आपको याद रखना है, नॉटिकल मील में ही क्वेश्चन आएगा कि नॉटिकल मील समुद्र जो उसका मापा जाता है, जो सीमा मापी जाती है वो नॉटिकल मील में मापी जाती है। उसके बाद देखो 200 से बाद में क्या है, खुला समुद्र, मतलब ये साझा होता है, मतलब ये दूसरे देशों का साझा होता है। अब देखो यहाँ तक जो अपना है एरिया, मतलब 0 से 200 मील तक, ठीक है, मतलब यहाँ तक भारत का पूर्णतः अधिकार है। आपको क्या याद रखना है, 0 से 200 तक भारत का पूर्णतः अधिकार है। उसके बाद में खुला समुद्र आ जाता है जहाँ पर दूसरे देश भी, ठीक है, आ जाते हैं। उसके बाद देखो 0 से 12 प्रादेशिक सीमा याद रखनी है भारत की, या तटीय सीमा याद रखनी है तो वो कितनी है, तटीय सीमा होगी 0 से 12। फिर 12 से 24 तक क्या हो गया, विशेष मत्स्य जोन, मतलब जहाँ से मछली पकड़ सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में देखो, उसके बाद में जो आता है वो कितना, 24 से 200 मील तक क्या होता है वहाँ पर विशेष आर्थिक क्षेत्र, मतलब वहाँ पर खनिज संसाधन जो होते हैं वहाँ पर होते हैं। उसके बाद में खुला समुद्र आ जाता है जहाँ पर परमाणु परीक्षण किया जाता है। आपको ये सारी चीज़ें याद रखनी है। उसके बाद में नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट है देखो भारत में जो, भारत का जो दक्षिणतम सिरा है, देखो ये वाला, तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर तमिलनाडु है और ये यहाँ पर श्रीलंका है। तो भारत व श्रीलंका को कौन सी खाड़ी अलग करती है, क्वेश्चन आ जाता है कि भारत को जो कौन सी खाड़ी अलग कर देती है, तो कौन सी करती है, पाक की खाड़ी है जो भारत और श्रीलंका को विभाजित करती है, ठीक है। आपको क्या याद रखना है, मन्नार की खाड़ी, यहाँ पर क्या है, मन्नार की खाड़ी है और यहाँ पर पाकिस्तान पाक की खाड़ी बोल देते हैं, तो पाक की खाड़ी है जो श्रीलंका और भारत को अलग करती है, ठीक है। आपको ये चीज़ें याद रखनी है। उसके बाद में नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट क्वेश्चन आता है अब तटीय सीमा, भारत की जो तटीय सीमा है वो कितनी है, तो भारत की जो तटीय सीमा है वो है इकसठ सौ किलोमीटर, और जो स्थलीय पूछ ले तो ये है पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर। तो आपको दो चीज़ें याद रखनी होगी, प्रादेशिक सीमा पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर में है और तटीय सीमा कितने में है, इकसठ सौ किलोमीटर में है। देखो ये तो होगी पूरी तटीय सीमा। अब मैं पूछता हूँ कि कुल सीमा, कुल सीमा कितनी है, पंद्रह हज़ार दो सौ में ठीक है, तो इसमें पचहत्तर सौ सोलह, ये देखो ये पचहत्तर सौ सोलह ये द्वीप सहित है और ये इकसठ सौ है जो द्वीप रहित है। क्वेश्चन आता है कि द्वीप रहित, दो देखो दो क्वेश्चन आएंगे, एक तो द्वीप रहित कितनी है तो पूछ ले तो द्वीप रहित तो इकसठ सौ है, ठीक है, और द्वीपों के सहित कितनी है तो पिचहत्तर सौ सोलह पॉइंट छः किलोमीटर है, जिसमें कि पंद्रह हज़ार दो सौ किलोमीटर अपने ऐड कर देंगे तो वो भारत की जो कुल सीमा हो जाएगी। ठीक है, प्रादेशिक सीमा जो कि स्थल और तटीय दोनों सीमाएं मिला के इनको दोनों को ऐड कर लो, उतने में आ जाएगा। तो आपको ये दोनों क्लियर होगी होगी कि तटीय सीमा द्वीप रहित कितनी है और सहित कितनी है, ये चीज़ें अपने को याद रखनी है भाई, एग्जाम में आती है। उसके बाद में नेक्स्ट देखो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपको याद रखने पड़ेंगे। देखो 22 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा, 22 डिग्री उत्तरी अक्षांश के दक्षिण से भारत संकीर्ण होता जाता है, मतलब जो भारत है भारत संकीर्ण पतला होता जाता है। ये देखो मतलब कि 22 डिग्री है जो इसके उत्तरी अक्षांश के दक्षिण में, यहाँ से मान लो कि इससे ये 22 डिग्री अक्षांश गुजर रही, गुजर रही है उत्तरी अक्षांश, तो इसके नीचे है जो भारत संकीर्ण होता जाता है। तो आपको क्या रखना पड़ेगा कि भारत संकीर्ण कौन से डिग्री अक्षांश रेखा से होने लगता है, तो वो 22 डिग्री अक्षांश से संकीर्ण होने लगता है। ठीक है, उसके बाद देखो 24 डिग्री उत्तरी अक्षांश रेखा भारत व पाकिस्तान के मध्य विवादित है। तो आपको क्या याद रखना है, यो जो आपने सुना होगा ना सर क्रीक जो गुजरात में है, ये वही रेखा है 24 डिग्री। ठीक है, 24 डिग्री जो अक्षांश रेखा है ये वही है सर क्रीक बोलते हैं जिसको, जो कि भारत व पाकिस्तान के मध्य विवादित है। तो आपको दो चीज़ें याद रखनी है कि संकीर्ण मतलब कि भारत पतला कहाँ से होने लगता है, तो 22 डिग्री अक्षांश से होने लगता है। ठीक है, और कौन सी कितने डिग्री रेखा है जो कि भारत और पाकिस्तान के मध्य विवादित है, तो वो 24 डिग्री उत्तरी अक्षांश है, जो कि सरक्रिक रेखा जो गुजरात में है। ठीक है, जो दलदली भाग है उसको बोल देते हैं, तो ये विवादित है। उसके बाद में देखो जो 16 डिग्री अक्षांश है, जो 16 डिग्री उत्तरी अक्षांश है, ये सह्याद्री पर्वतमाला को दो भागों में बांटती है। अब पूछोगे सह्याद्री क्या है, तो पश्चिम घाट में जो ये वाला एरिया है पश्चिम घाट का, तो इसको बोलते हैं सह्याद्री। ठीक है, तो पश्चिम पश्चिम घाट का दूसरा नाम इसको सह्याद्री भी बोल देते हैं। तो इसका जो 16 डिग्री है, 16 डिग्री जो अक्षांश है, ये सह्याद्री को दो भागों में बांट देती है। ये देखो अब ये 16 डिग्री आ गई, इसको दो भागों में बांट दिया, एक तो उत्तर में चलेगी और एक दक्षिण में चलेगी। ठीक है, तो अब इसको याद रखना है कि जो दक्षिण सह्याद्री है ये नीचे वाला आ जाएगा, ये उत्तरी सह्याद्री आ जाएगा। ठीक है, तो सह्याद्री की जो उत्तरी सह्याद्री है उसकी सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, <clears throat> तो देखो उत्तरी सह्याद्री में दो चोटियां आ जाती हैं, एक तो कालसुबाई आ जाती है, एक आ जाती है महाबलेश्वरम, जो कि दोनों महाराष्ट्र में है। तो आपको याद क्या रखना है कि जो सह्याद्री, उत्तरी सह्याद्री की दो चोटियाँ कौन सी है? कालसुबाई और महाबलेश्वरम। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है कि कालसुबाई है जो कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। महाबलेश्वरम ये कहाँ पर है? ये भी कहाँ पर है? महाराष्ट्र में। उसके बाद में देखो, जो अगर ये दो और आ जाती है जो कि दक्षिण सह्याद्री की है, जो कौन सी? पुष्पगिरी और कुद्रेमुख। अब देखो क्वेश्चन ये बनता है कि उत्तरी सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो उत्तरी सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी कौन सी होगी दोनों में से? देखो तो कालसुबाई है जो उत्तरी सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी है, और दक्षिणी की पूछ ले तो कौन सी है? तो वो है कुद्रेमुख। अगर पूछ ले कि सह्याद्री की सबसे ऊंची चोटी है कौन सी है, तो वो कुद्रेमुख है, ठीक है। और दो नंबर पर कालसुबाई। कुद्रेमुख कहाँ मैंने आपको बताई थी? कर्नाटक में। और कालसुबाई कहाँ पर बताई थी मैंने आपको? महाराष्ट्र में, ठीक है। तो आपको दो चीज़ें याद रखनी है कि जो कालसुबाई और महाबलेश्वरम है ये चोटी कहाँ पर है? ये महाराष्ट्र में है। और जो पुष्पगिरी व कुद्रेमुख है ये दक्षिण सह्याद्री में, और ये दोनों कर्नाटक में है, ठीक है। तो भाई इसमें आगे देखो, जो भारत की तटीय सीमा, मैंने अभी आपको बताया था तटीय सीमा, तटीय सीमा कौन सी है? जो कि तट बनाती है, जो कि समुद्र के साथ साथ लगती है, उसको बोलते हैं तटीय सीमा। तो भारत की तटीय सीमा कितने राज्य बना रहे हैं? नौ बना रहे हैं। कौन कौन से? सबसे पहले देखो गुजरात, फिर महाराष्ट्र, फिर गोवा, फिर कर्नाटक, फिर केरल, फिर तमिलनाडु, फिर आंध्र प्रदेश, फिर उड़ीसा और फिर पश्चिम बंगाल। अब आपसे अगर मैं पूछ लूँ कि सबसे लंबी तटीय सीमा कौन सा बना रहा है, तो कौन सा बना रहा है? वो गुजरात बना रहा है, जो कि राजस्थान के नज़दीक भी पड़ रहा है। उसके बाद में देखो दूसरा कौन सा है? दूसरा है आंध्र प्रदेश, एक नंबर, दो नंबर, ठीक है। और तीसरा कौन सा है? तीसरा है तमिलनाडु। तो आपको तीन चीज़ें याद रखनी पड़ेगी। पहले तो ये याद रखना है कि कितने जिले, कितने स्टेट हैं जो कि तटीय सीमा बना रहे हैं, नौ बना रहे हैं, ठीक है। और पहला कौन सा है? गुजरात, जो कि सबसे ज़्यादा तटीय सीमा बना रहा है। ये क्वेश्चन एग्जाम में आया हुआ है कि सबसे बड़ी तटीय सीमा भारत का कौन सा राज्य बना रहा है, तो कौन सा बना रहा है? वो गुजरात का बना रहा है। और उसके बाद में कौन सा है? आंध्र प्रदेश है। और तीसरा कौन सा है? तमिलनाडु है, ठीक है। और जो सबसे छोटी तटीय सीमा है वो कौन सा राज्य बना रहा है? वो गोवा बना रहा है। सबसे बड़ी कौन सा हो गया? तमिलनाडु हो गया। और सबसे छोटी कौन सा हो गया? वो हो गया गोवा, ठीक है। तो आपको दो चीज़ें याद रखनी। उसके बाद नेक्स्ट देखो दूसरा क्वेश्चन एक और बन जाता है कई बार एग्जाम में, आजकल एग्जाम में पूछ लेते हैं। देखो पूछ ले कि पश्चिम घाट पर कौन सा सबसे बड़ा बना रहा है, सबसे ज़्यादा तटीय सीमा किसकी है, तो वो गुजरात की है। और दूसरा कौन सा है, तो महाराष्ट्र आ जाएगा।
ठीक है, उसके बाद जो पूछ लेगा पूर्वी घाट पर सबसे लंबी तटीय सीमा, देखो क्वेश्चन दो बनते हैं, एक तो पश्चिमी, अगर पूछ ले कि पूर्णतः तटीय सीमा कौन सा बना रहा है, तटीय सीमा की बात कर ले तो वो गुजरात हो जाएगा। अगर वो पूछ ले कि पश्चिम घाट पर कौन सी बना रहा है तो भी गुजरात हो जाएगा। अगर वो पूछ ले कि पूर्वी घाट पर कौन सी बना रहा है तो वो हो जाएगा आंध्र प्रदेश। तो दोस्तों आज मैंने आपको जितना करवाया है ये बहुत मैंने आपको डीपली करवाया है, इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं आएगा। तो आज आप इस चैनल को, ए, <clears throat> इस चैनल को आप जितना सब्सक्राइब कर सकते हैं कीजिए, अपने मित्रों को शेयर कीजिए, उनको बोलिए मैं यहाँ पर आपको पूरी ज्योग्राफी करवा रहा हूँ। तो दोस्तों आज के लिए धन्यवाद। आप इस वीडियो को ध्यान से देखिए, इससे पहले वाला पार्ट है जो मैंने आपको अच्छे तरीके से करवाया है, पूरी ज्योग्राफी करवाऊंगा मैं इस पर आपको, तो ये UPSC लेवल तक क्या इसमें कवर हो जाएगा अपना, ठीक है। तो आज के लिए धन्यवाद। तो आप इस चैनल को शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तो धन्यवाद।